जाती परवांट जारी करो जारी करो नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागते आप सभी का भारत दस्तर पे बड़ी ख़वर निकल करा रही है मद्ध परदेश की राजदानी भुपाल से एक बार फिर से भीम आर्मी एवं आयस समाज पार्टी ने मद्द पर्दुश में धर्ना किया पर्दुशन किया दोस्तो इस बार मुद्द था बहुजनों के जाती पर्मानपत्र का हाँ दोस्तो SC, ST, OBC के जो बहुजन समाज के लोग हैं उनके अभी तक कई लोगों के जाती पर्मानपत्र नहीं बने है जिससे उनके बच्चों को शिक्षा लेने में कटना ही आती है इस भारत के अंदर और उनको नोगरी लगने में कटना ही आती है जिसको लेकर आज़ा समाज पार्टी एवं भीम आर्मी ने एक बड़ा धरना और्गिनाईस किया और कलेक्टर ओफिस जाकर कलेक्टर महुदे को एक ज्यापन दिया कि जितने भी SC, ST और OBC के लोग हैं जिनके जती पर्मानपत्र नहीं बने हैं अभी तक उनको जल्ट जल्ट जाती पर्मानपत्र देने की करिपा करें कष्ट करें उनके जाती पर्मानपत्र बनाएं जिससे उनके बच्चों का भविशे सुद्रें और उनको जो साविधानिक हग मिले है आरक्षन मिला है वो मिले और उनको जो सुविधाय मिलती है नोकरी में वो मिले तो दोस्तो ये गफ बड़ा परदेशन और्गनाईस किया गया इसमें भीम आर्मी एम आजयस समझ पाट्डी के जो मद्दपरदेश के उपधक्षे विला सब काले जी थे इन सभी ने मिलकर एक बड़ी रेली निकाली जो आप वीडियो के माद़न से, तस्वीरों के माद़न से देख पा रहे हो और एक बड़ा ग्यापन कलेक्टर महुदे को सोपा है और अडिटिमेट दिया है कि जल्त जल्द अगर इस ग्यापन को पूर्ण नहीं किया जल्त जल्द हमारी मांगे पूरी नहीं करी तो एक बड़ा आंदोलन जाती परमान पत्र के समर्थन में चंदर शेखर आजाजी आकर भौपाल में करेंगे जो 12 फरवरी को किया था तो दो दोस्तो अब अगर यह ग्यापन संबाई नहीं होती है जो मांगे पूरी नहीं होती है तो व्लास विलच जी उनका कहना है कि अगर हमारी मांगे पूरी नहीं हुई तो चंदर शेखर जी खुद भौपाल में आकर एक बड़ा आंदोलन करेंगे जाती परमान पत्र के जिन्दावाद नहीं किसे भी मांगे जूरत ने गुंडा करती नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी जाति करान मंत चारे करो जारी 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 कर झाल